आज के इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूँ, जो कि आ रही है O S W C J E A E recruitment 2021 की तरफ से। इसमें डिप्लोमा और बीटेक वाले एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर पोस्ट है और भी सारे पोस्ट है, परमानेंट जॉब है और इसमें आपका क्वालिफिकेशन डिप्लोमा बीटेक रहने वाला है। फ्रेशर जो भी है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किए हैं तो जरूर से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिससे कि आने वाले जो भी सारी वैकेंसीज आती है, जो भी टेक्निकल जॉब से रिलेटेड, इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए। वहाँ पर सभी पीडीएफ मैं डाल देता हूँ, तो आप लोग आसानी से वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है ओडिशा स्टेट वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन की तरफ से आ रही है। डेट देख सकते हैं नौ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के डेट में रिलीज़ की गई है और एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें जो है आपका जो पोस्ट है recruitment to the post of assistant manager, assistant engineer, superintendent, assistant superintendent, junior engineer और ware house board house assistant के लिए इसमें वैकेंसी अनाउंस की गई है, जिसको कि आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके ग्यारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर के दस बारह दो हज़ार इक्कीस के बीच में आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अब मैं आप लोग को वैकेंसी पोजीशन दिखा देता हूँ। तो इसमें वैकेंसी पोजीशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिनमें कि कुछ पोस्ट जो है वो रेगुलर बेसिक पे है और कुछ पोस्ट आपका कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिक पे है, जो भी कि आपका सिक्स ईयर का होने वाला है। तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो भी इसमें पोस्ट है वो भी आपका सिक्स ईयर का देखने के लिए मिलेगा। फर्स्ट नंबर में असिस्टेंट मैनेजर रेगुलर पोस्ट पे है, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल ये भी रेगुलर पोस्ट पे है, सुपरिटेंडेंट ये कॉन्ट्रैक्चुअल पे है और assistant superintendent junior engineer civil और ware house board house assistant ये तीन पोस्ट जो है, चार पोस्ट आपका कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिक पे होने वाला है, जो कि मिनिमम सिक्स ईयर का आपका रहने वाला है। तो अब जो इससे रिलेटेड आगे का क्वालिफिकेशन है वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, बता देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे जो आप लोगों के लिए काम की चीज़ है वो है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का। इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन है बी ई बी टेक, अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग से किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस से बत्तीस ईयर के बीच में आपका एज लिमिट होना चाहिए। उसके बाद आप लोग को जूनियर इंजीनियर सिविल का है, इसमें डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग अगर आप लोग किए हैं तो आप लोग अप्लाई कर पाओगे। इक्कीस से बत्तीस ईयर इसमें भी आपका एज लिमिट रखा गया है। और भी जो सारे पोस्ट थे इनमें आप लोगों को अलग क्वालिफिकेशन रखा गया नॉन टेक वाले, तो आप लोग जो भी टेक्निकल फील्ड में थे ये दो ही वैकेंसी है। और ये graduate with computer of knowledge, तो अगर आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं कंप्यूटर वाले। इनमें आपको एज लिमिट में, आपको अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन देखने के लिए मिलेगा, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस तरह से कैटेगरी वाइज करके दिया गया है। उसके बाद इसमें आप लोग को एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर दिया गया है, तो जो भी कैंडिडेट अनरिजर्व या S E B C category में आएंगे उन लोगों को इसमें तीन सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी दिखेगा। और जो भी कैंडिडेट एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट होंगे उन लोगों को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका सी बी टी एग्ज़ाम के बेस्ड पे होने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें आप लोग मार्क स्कोर कीजिएगा, उसी के आधार पर आपको इसमें सिलेक्शन होने वाला है। इसमें वन फोर्थ का आपका निगेटिव मार्किंग भी देखने के लिए मिलेगा। तो इसमें उसके बाद इसमें इसका स्केल ऑफ पे या सैलरी दिया गया है, तो अलग अलग पोस्ट के लिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जो असिस्टेंट इंजीनियर के लिए रेगुलर पोस्ट पे आपको लेवल टेन का सैलरी मिलने वाला है, जो कि तिरानवे सौ से लेकर के चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्रेड पे छियालीस सौ पे आपको सैलरी मिलने वाली है। और जूनियर इंजीनियर कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिक पे आपका पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। सेंटर फॉर एग्जामिनेशन, आपका जो भी सीबीटी एग्जाम का सेंटर होने वाला है आप लोगों को ओडिशा स्टेट में ये दो तीन सिटी लोकेशन दिया गया, इस जगह पर आप लोगों को इसमें सीबीटी एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे। उसके बाद इसमें आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं the candidate must be a citizen of India. तो अगर आप लोग ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर लिखा गया है मेंशन करके कि the candidate must be able to speak, read and write Odia fluently. तो जो भी कैंडिडेट इसमें ओडिशा से ओडिया लैंग्वेज जानते हैं, बोलते हैं, लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ये इसमें मैंडेटरी करके लिखा गया है। तो आप लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट ओडिया लैंग्वेज नहीं जानते हैं या आप लोग हाई स्कूल या मिडिल स्कूल से ओडिया सब्जेक्ट से पास किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये चीज़ इसमें मैंडेटरी करके लिखा गया है। तो अगर आप लोग ओडिया लैंग्वेज आप लोग पढ़ लिख बोल सकते हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। मिडिल स्कूल या हाई स्कूल में आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए एज ए ओडिया लैंग्वेज। उसके बाद अगर आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं हैं तो वीडियो को लाइक करके आप लोग छोड़ सकते हैं। अगर वीडियो को छोड़ रहे हैं तो ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए, जिससे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हो उन तक ये वीडियो पहुंच जाए। और इसमें पीडीएफ में आप लोग को प्रोसेस दिया गया है अप्लाई करने का, तो ये पीडीएफ आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन हो जाइए, ये पीडीएफ मैं वहाँ पर डाल दूँगा। और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन ग्यारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से दस बारह दो हज़ार इक्कीस के बीच में आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इनमें जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनसे रिलेटेड सिलेबस दिया गया है, तो आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करके देख सकते हैं। अगर आप लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो आप लोग इसके पीडीएफ के अनुसार से तैयारी कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आप लोग को बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी वैकेंसी, जॉब और इन्फॉर्मेशन आप मिस नहीं करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू।